गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों। आज हम लोग हिंदी वन में संज्ञा पढ़ेंगे। संज्ञा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? नाउन, है ना? तो चलिए बच्चों, आज आप लोगों को संज्ञा के बारे में बताती हूँ। बच्चों, यहाँ पे आपको एक पार्क का चित्र दिख रहा है, दिख रहा है ना? तो आइए देखते हैं इस चित्र में कौन-कौन है। सबसे पहले ये देखिए, ये क्या है? बादल, सूरज, माली, पौधे, बच्चे, है ना? बच्चे हैं ना? ये देखिए, तो यहाँ लिखेंगे बच्चे, कुत्ता, चिड़िया। और हमें क्या दिख रहा है? पेड़, घास, ये देखिए फूल, झूले, झूला, सॉरी, ये देखिए इधर झाड़ियाँ भी हैं। ये क्या है? झाड़ी, है ना? लिखेंगे यहाँ पे झाड़ी, सॉरी झाड़ी, है ना? तो बच्चों यहाँ हमें क्या क्या दिखा? बादल, सूरज, माली, चिड़िया, बच्चे, फूल, घास, है ना, कुत्ता, झूला, झाड़ी, है ना, पौधे, हमें इतनी सारी चीज़ें देखी। और ये जितनी चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं, इन सब का अपना अपना एक नाम है और उस नाम से ही उनकी पहचान हो रही है और ये, ये ही नाम जो है संज्ञा कहलाते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये एक कक्षा का चित्र है, यानी कि क्लास का। आइए देखते हैं इस कक्षा में क्या-क्या चीज़ें हैं। पहला है चार्ट। ये देखिए, आपके क्लास में भी टंगी होती है ना चार्ट। बच्चे, और क्लासरूम में बच्चे होते हैं। मेज़, यानी कि मेज़ यानी कि डेस्क, किताब, बुक, है ना, बस्ता, बैग, पंखा, शिक्षक, ब्लैक बोर्ड। तो बच्चों, यहाँ पे भी आप देख रहे हैं, इनके नाम से ही इनकी पहचान हो रही है। हम किताब को बैग नहीं कह सकते और बैग को किताब नहीं कह सकते, है ना। बच्चे को हम शिक्षक नहीं कह सकते, शिक्षक को हम बच्चे नहीं कह सकते। ठीक है बच्चों, तो इन सब नामों से इनकी पहचान है और ये नाम ही संज्ञा कहलाते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये एक कमरे का चित्र है। इस कमरे में आपको आइए बताती हूँ क्या क्या है। अलमारी, दरवाज़ा, घड़ी, पंखा, कंप्यूटर, लड़की, फल, है ना, पलंग, खिड़की। ये देखिए यहाँ खिड़की भी है। ठीक है बच्चों, तो ये कमरे में रखी प्रत्येक वस्तु का कोई ना कोई नाम है और उसके नाम से ही हम उसे पहचान करते हैं, उसकी पहचान करते हैं और ये नाम ही संज्ञा कहलाते हैं। ठीक है, चलिए ये संज्ञा का परिभाषा आइए पढ़ते हैं। ये देखिए क्या लिखा है, किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं सरल वाक्यों में, नाम वाले सभी शब्द, नाम वाले सभी शब्द संज्ञा कहलाते हैं। नाम वाले सभी शब्द संज्ञा कहलाते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए संज्ञा को हम ठीक से और समझते हैं। ये देखिए, पहले यहाँ पर दिया हुआ है व्यक्ति, फिर वस्तु, प्राणी। प्राणी में कौन कौन आते हैं? मनुष्य, कीट, पतंग, पशु, पक्षी, सब आते हैं प्राणी में। भाव, ये हमारी भावना होती है। स्थान मतलब जगह। तो आइए एक एक करके हम समझते हैं कि पहले व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, भाव और स्थान के नाम को। सबसे पहले है व्यक्ति के नाम।
तो देखिए यहाँ पे राजू, मीरा, गीता, अशोक, राहुल, हरि, ये सब क्या है? ये सब नाम है व्यक्तियों के। और भी आते हैं ना व्यक्तियों के नाम में, माता, पिता, दादा, दादी, बहन, भाई, या जितने भी रिश्तेदार हैं वो सब भी संज्ञा शब्द होते हैं, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। वस्तु, यहाँ देखिए वस्तुओं के नाम हैं गेंद, फल। बेटा फल में जो भी फल होते हैं सब संज्ञा शब्द है। आम, अमरूद, केला, लीची, संतरा, जितने भी दुनिया में फल हैं वो सबके अपने अपने नाम हैं और वो संज्ञा शब्द हैं, ठीक है। साइकिल, बोतल, पेंसिल, कागज, ये सब संज्ञा शब्द हैं। प्राणी, प्राणी में कौन कौन आते हैं? मनुष्य, पशु, पक्षी, गाय, घोड़ा, बंदर, रीछ, हाथी, बकरी आदि। इसमें कीट पतंग भी होते हैं, मच्छर, मक्खी, ये सब भी जो हैं सारे जितने भी कीट पतंगे हैं, है ना, या कीड़े हैं, कीड़े मकोड़े जो भी होते हैं वो सब के सब संज्ञा हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। भाव के नाम बच्चों, ये देखिए भाव के नाम पहले पढ़ते हैं। क्रोध, खुशी, प्रेम, ईर्ष्या, दुख, भूख, प्यास। बच्चों ये जो भाव होते हैं इनको हम न देख सकते हैं न छू सकते हैं, इसे सिर्फ महसूस कर सकते हैं। अब आपकी मम्मी आपसे प्यार करती हैं तो ये आप महसूस करते हैं, है ना। वो आप देख नहीं सकते और उसको छू भी नहीं सकते, वो सिर्फ महसूस किया जा सकता है, है ना। उसी तरीके से क्रोध हो, खुशी हो, ईर्ष्या हो, चाहे दुख हो, चाहे भूख लगी हो, है ना, या प्यास लगी हो। आपको कस के भूख जब लगती है तो आप महसूस करते हैं ना, मम्मी को तो आप दिखा नहीं पाते हैं कि आपको भूख लग रही है, या आप जा कर के बोलते हैं मम्मी मुझे भूख लग रही है, मतलब ये आपको महसूस होता है कि आपको भूख लग रही है, है ना। तो समझ में आ रही है बच्चों भाव किसको कहते हैं? जिसे हम न देख सकते हैं न छू सकते हैं, सिर्फ महसूस करते हैं, इसे हम भाव कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्थान यानी कि जगह। दिल्ली एक जगह है, मुंबई, मद्रास, कलकत्ता, मथुरा, पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा, अमृतसर, केरल, उड़ीसा। उसी तरह हमारा डाल्टनगंज भी एक जगह है और आपके स्कूल भी एक जगह है। पार्क, मार्केट, ये सब भी स्थान में आते हैं। ठीक है बच्चों? त्योहारों के नाम। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे त्योहारों के नाम हैं, कुछ दिए हुए हैं, होली, क्रिसमस, ईद, और भी त्यौहार होते हैं हमारे यहाँ। बहुत सारे त्यौहार मनते हैं, वो जितने भी त्यौहार होते हैं, वो सब संज्ञा शब्द हैं। सप्ताह के दिनों के नाम, सप्ताह के दिनों के नाम रविवार, सोमवार। यहाँ पे दो ही दिन आपको उदाहरण के लिए दिया गया है। ऐसे सप्ताह में कितने दिन होते हैं? सात। जितने भी दिन होते हैं वो सब संज्ञा शब्द हैं। महीनों के नाम, महीने में जितने भी शब्द आते हैं, यहाँ जुलाई और दिसंबर दिया है। ऐसे कितने मही, ए महीनों में, महीने के कितने नाम होते हैं पता है आपको ना? बारह महीने होते हैं, एक साल में बारह महीने होते हैं। तो जितने भी महीनों के नाम हैं, जनवरी से लेकर दिसंबर तक, वो सब संज्ञा है। तो चलिए बच्चों, ये आपने देखा कि संज्ञा किसे कहते हैं। तो एक बार आइए फिर से दोहराते हैं। व्यक्ति, पशु पक्षी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को, ये देखिए भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग संज्ञा अच्छे से समझ गए होंगे और इसे आप लोग फिर से अच्छे से पढ़ेंगे, याद करेंगे और समझ कर पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। आप अपने घर में स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।